Hey guys my name is Imran and welcome to Surpable. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tar command के बारे में। तो चलिए जानते हैं कि tar command क्या होता है और हम इसे क्या क्या चीज़ें करते हैं। So the tar command in Linux is use to create, manipulate and extract archive files. तो हम tar command का इस्तेमाल करके क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं एंड एक्सट्रैक्ट करते हैं क्या, Archive Files को। ठीक है, आगे देखते हैं Archive Files क्या होता है। It is a common utility for bundling multiple files and directories into single file. इसके थ्रू आप मल्टीपल फाइल्स को क्या करते हो, बंडल कर सकते हो, चाहे फाइल्स हो डायरेक्टरीज हो, सबको बंडल करके आप सिंगल फाइल में रख सकते हो। कॉम्प्रेस भी कर सकते हो। ये किस लिए यूज़ होता है, स्टोरेज के लिए और ट्रांसमिशन के लिए। अगर हम किसी फाइल को कॉम्प्रेस करेंगे तो बेसिकली उसका साइज़ क्या होगा, कम हो जाएगा एक्चुअल साइज से। ओके, तो स्टोरेज के लिए अच्छा होता है। और बात करें आपका ट्रांसमिशन, यानी अगर आप फाइल कहीं भेजते हो तो भेजने में भी ईजी होता है। आपको सिंगल फाइल चूज़ करनी होती है और भेज देनी होती है, सामने पहुंच जाएगा डेस्टिनेशन पे आपके, फिर वहाँ से वो ईजिली एक्सट्रैक्ट करके वो फाइल को यूज़ में ले सकता है। कभी कभी क्या होता है, मल्टीपल फाइल्स हम भेजते हैं तो उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, मे भी हो सकता है कोई फाइल लॉस्ट हो जाए या फिर ना पहुँचे, ओके, या फिर छूट जाए, तो ऐसे में प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए हम इसको यूज़ करते हैं ताकि हम किसी भी फाइल को या डायरेक्टरीज को, मल्टीपल फाइल डायरेक्टरीज को बंडल करके एक सिंगल सिंगल फाइल बना दें, फिर उसको ट्रांसमिशन और स्टोरेज के लिए यूज़ करें। Okay, here are some basic uses of the tar command. Tar command कुछ बेसिक यूज देखते हैं, जैसे creating a tar archive. अगर हमें tar आर्काइव क्रिएट करना है तो बेसिकली हम ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे hi hyphen C V F. C मतलब होता है create, V for verbose, verbose मतलब होता है जब टर्मिनल पर हम काम करते हैं और कोई कमांड यूज़ करते हैं तो हमें देखना है कि उसका आउटपुट या फिर बिहाइंड द सीन मतलब क्या काम हो रहा है, वो कैसे चीज़ें कर रहा है, तो उसे हम देखने के लिए वी का इस्तेमाल करते हैं वर्बोस के लिए, ताकि उस टर्मिनल पर प्रिंट हो जाए ये चीज़ें ऐसे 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 एग्जीक्यूट हुई है। ओके, जो कि हमने पहले बात भी किया है काफ़ी बार। ओके, फिर लास्ट है एफ, एफ मतलब होता है फाइल। ओके, एग्जाम्पल के लिए tar hyphen C V F archive dot tar, तो ये हमारा फाइल है आर्काइव डॉट टार, और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी, फाइल वन होगा, फाइल टू होगा और ये डायरेक्टरी होगा जिसका नाम है डायरेक्टरी। और इस डायरेक्टरी के अंदर जितने सारे फाइल्स होंगी वो सब तीनों, ये और ये, इसके अंदर टार आर्काइव डॉट टार के अंदर क्या होगा, बंडल हो जाएगा, ये सारी इसके अंदर चली जाएंगी। आप यहाँ पे कोई भी नाम लिख सकते हो, बस लास्ट में डॉट टार होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट आते हैं extracting a tar archive. Okay, तो इससे हम जो नेक्स्ट काम करते हैं वो करते हैं extract the contents of a tar archive, use the X V F option. तो हमने टार फाइल तो क्रिएट कर लिया, तो उसको एक्सट्रैक्ट भी करेंगे तब तो उसको यूज़ कर पाएंगे। तो उसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं एक्स वी एफ ऑप्शन का। एक्स मतलब होता है extract, V for verbose, F for file का नाम। एग्जाम्पल के लिए टार हाइफन एक्स वी एफ, फिर आर्काइव डॉट टार हमारा टार फाइल का नाम।
नेक्स्ट है viewing the contents of a tar archive. अगर आप बिना एक्सट्रैक्ट किए उस टार आर्काइव के कंटेंट को देखना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा T V F option. T मतलब होता है table of contents, V for verbose and F for file. Example के लिए tar hyphen T V F archive dot tar. Okay, compressing a tar archive. तो हमने तो बंडल कर लिया, अब चाहते हैं कि अब हम बंडल भी कर लें, साथ में आर्काइव, आर्काइव भी कर लें, कम, बेसिकली कंप्रेस भी कर लें। तो कंप्रेस कैसे कर सकते हैं? कंप्रेस करने के लिए आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा हाइफन जेड ऑप्शन, ठीक है। तो हाइफन जेड अगर इस्तेमाल करेंगे तो ये जी जिप फॉर्मेट में हमारा जो है ये कंप्रेस होगा, और हम जी इस्तेमाल करते हैं तो बी जिप टू फॉर्मेट में हमारा ये कंप्रेस होगा। एग्जाम्पल के लिए tar hyphen C V Z F archive dot tar dot G Z. तो हमें इस तरीके से लिखना पड़ेगा अपना फाइल का नाम, फिर डॉट टार, फिर डॉट जी जेड। ओके, फिर अपना सेम चीज़ है, कौन कौन फाइल है, कौन कौन डायरेक्टरीज है जिसको हम कंप्रेस करना चाहते हैं और बंडल करना चाहते हैं। ओके, तो बेसिकली जो टार कमांड है वो वर्सेटाइल टूल है, वाइडली यूज़ होता है आपको बैकअप क्रिएट करने में। हमें किसी फाइल या डायरेक्टरी का बैकअप क्रिएट करना है तो वैसे कर सकते हैं। पैकेजिंग सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए, compressing files and directories, directories और फाइल्स को कंप्रेस करने के लिए ये एक एसेंशियल टूल है जो कि फाइल और डेटा आर्काइविंग के लिए Linux में या फिर Linux के लाइक सिस्टम यानी यूनिक्स लाइक सिस्टम में हम इस्तेमाल में लेते हैं। तो ये वो इंट्रोडक्शन। अब हम चलते हैं लैब की तरफ, फिर मैं आपको सारी चीज़ें करके दिखाता हूँ जो मैंने आपको बताई है। ओके गाइस, तो हम अपने टर्मिनल में आ चुके हैं और मैं हूँ अभी डॉक्यूमेंट्स नाम डायरेक्टरी के अंदर। और बेसिकली मैं अगर बात करूँ यहाँ कौन कौन से फाइल्स है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टरी वन है, फिर file one dot T X T, फिर file two dot T X T. Okay, तो मैं कहता हूँ एल एस हाइफन आर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे file one dot T X T है, file two dot T X T है और डायरेक्टरी वन है, और डायरेक्टरी वन के अंदर क्या है, file three dot T X T है। ओके, सो हम बेसिकली यूज़ करेंगे सिंपल फाइल को बंडल करना। तो हम लिखेंगे tar space hyphen C V F. Okay, space किस नाम से फाइल बनाना चाहते हैं तो Imran dot tar. Okay, space देंगे, कौन कौन फाइल रखना चाहते हैं इसके अंदर, file one dot T X T, file two dot T X T. Okay, और एक डायरेक्टरी है हमारा डायरेक्टरी वन के नाम से, इसको भी इंटर मेंशन कर देते हैं, ठीक है। फिर करते हैं एंटर। ओके, तो फाइल वन बन गया, फाइल टू बन गया, डायरेक्टरी वन के अंदर जाके डायरेक्टरी ये आपका फाइल थ्री भी को भी इसने क्रिएट कर दिया। अब हम करते हैं एल एस, तो आप देख सकते हैं ये हमारा है इमरान डॉट टार नाम का फाइल बन चुका है। ओके, अब नेक्स्ट है इसको एक्सट्रैक्ट करना। तो अगर मैं यहीं पे एक्सट्रैक्ट करूँगा तो ये सारी चीज़ें ओवरराइट हो जाएंगी। तो मैं काम करता हूँ, एक डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ, तो एम के डी I R, अब लिखता हूँ टेस्ट, ठीक है। फिर करता हूँ मूव इसको टेस्ट के नाम के अंदर, ठीक है, सी डी टेस्ट, ये रही हमारी फाइल। ओके, अब हम इसको क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो हम लिखते हैं basically tar hyphen X V F, फिर फाइल का नाम जो कि इमरान डॉट टार, फिर करते हैं एंटर।
एक्सट्रैक्ट हो चुका है। फिर करते हैं एल एस, तो आप देख सकते हैं file one dot T X T, file two dot T X T और डायरेक्टरी वन है। तो मैं करूँ एल एस डायरेक्टरी वन, तो इसके अंदर file dot T three dot T X T आपको देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप बेसिकली फाइल को क्रिएट कर सकते हैं और उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट कमांड है वो है बिना एक्सट्रैक्ट किए इस फाइल के अंदर क्या कंटेंट्स है वो देखना, ठीक है। तो हम सिंपल लिखेंगे tar hyphen T V F और इमरान डॉट टार। तो आप देख सकते हैं file one dot T X T, file two dot T X T, directory one, directory one के अंदर जाके इसने file three dot T X T को इसने प्रिंट कर दिया। इसकी क्या क्या परमिशन है, कौन यूज़र है, सब कुछ इसने आपको टर्मिनल पर प्रिंट करके दे दिया। तो बिना एक्सट्रैक्ट किए आप देखना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर लेते हैं। ओके, सो अब मैं क्या करता हूँ, एल एस आप करता हूँ R M star, okay, R M hyphen R star, ठीक है। हमने सब कुछ डिलीट कर दिया, सी डी डॉट डॉट करते हैं एल एस। सो मेरे पास है सेम फाइल्स। अब हम क्या करेंगे, इसको टार आर्काइव क्रिएट करेंगे, साथ साथ में इसको कॉम्प्रेस भी करेंगे, ठीक है। सो इसका कमांड है tar hyphen C V Z F, okay, space Imran dot tar dot G Z, okay. ये मैं फाइल का नाम एक्सटेंशन साथ मेंशन करना पड़ेगा। कौन कौन सी फाइल चाहते हैं, तो file one dot T X T, file two dot T X T और डायरेक्टरी वन, ओके। फिर हम करते हैं बेसिकली एंटर, फिर करते हैं एल एस, तो हमारे सामने ये फाइल कॉम्प्रेस फोल्डर फॉर्मेट में बेसिकली बन के आ चुका है, ठीक है। फिर लिखते हैं tar hyphen T V F और इमरान, तो आप बिना फाइल को एक्सट्रैक्ट किए इसके अंदर के कंटेंट्स देख सकते हैं, ओके। सो अब हम काम करते हैं M V Imran dot tar dot D Z को हम मूव कर दे रहे हैं टेक्स्ट डायरेक्टरी के अंदर। फिर आते हैं टेस्ट, ये हमारी फाइल रही, हम इसको एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, काफ़ी इजी है। So tar space hyphen X V Z F फिर Imran dot tar dot G Z, फिर करते हैं एंटर, फिर करते हैं एल एस, तो हमने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया, ठीक है। तो गाइस इस तरीके से आप टार कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं फाइल को क्रिएट करने में, कॉम्प्रेस फॉर्मेट में या फिर आपका बंडल फॉर्मेट में। उसको एक्सट्रैक्ट करना मैंने बता दिया आपको। टर्मिनल पे बिना उसको एक्सट्रैक्ट किए कैसे प्रिंट करके देखना है, कुछ अंदर कौन कौन से कंटेंट्स है, क्या फाइल्स है, क्या डायरेक्टरीज है, वो भी आप मैंने आपको बता दिया। तो उम्मीद है आपको सारी चीज़ें अच्छे समझ में आ गई होंगी। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए, कोई सुझाव तो भी कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ। तो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.